देखो भाई, आज RETIREMENT OF A PARTNER तो चालू करना है, लेकिन मजा ही क्या जब तक बाबा जी का फ्लेवर ना डले। अब पता है परेशानी क्या है कि यार चैप्टर्स बड़े नहीं है, इनको बड़ा बनाया जा रहा है और इसीलिए कुछ चीजें RETIREMENT में डालने की कोशिश की गई है और उसे बड़ा बनाने की कोशिश की गई है। और कोई हमारे सामने बड़ा बने, बाबा जी एंड हिज फैमिली, उसके सामने कोई बड़ा बने, हम बताइए ऐसा होने देंगे क्या? आइए RETIREMENT को छोटा करें क्योंकि हमारे सामने बड़ा बन रहा था। शुरू करते हैं भाई। तो बूटी हैशटैग वन में चालू करने वाले हैं। ये जो अलग-अलग मिथ हैं RETIREMENT के अंदर, इन्होंने बहुत सारी चीजें दे रखी हैं और बताया ऐसे है कि भाई कोई एक नया चैप्टर ही चालू हो गया है, नया अध्याय ही चालू हो गया है। तो पेन कॉपी उठा लो, पोस्टमार्टम होने वाला है। चलिए चालू करते हैं बूटी हैशटैग वन। देखो भाई, एडमिशन और RETIREMENT में बात सिर्फ इतनी सी है और फर्क सिर्फ इतना सा है। ध्यान से सुनना, एडमिशन के टाइम पे दोस्त नया नया आता है, इसलिए वो उसे कुछ मिलता नहीं है। मतलब जो मिलता है वो पुराने दोस्त ही बांटते हैं, क्योंकि एडमिशन के टाइम पे तो नया पार्टनर आ रहा है और नए दोस्त को थोड़ा ना कुछ मिलता है यार, वो तो बेचारा बिल्कुल ही नया नया है, उसको क्यों दोगे तुम? तो एक नया दोस्त जब बनता है तो उसे कुछ नहीं मिलता है। लेकिन हाँ, जब वही दोस्त पुराना हो जाता है और जाने की बातें करता है तो यार वो जाते जाते बहुत कुछ ले जाता है। मतलब जब आया था तो खाली हाथ आया था और कुछ खास बात नहीं थी, लेकिन जाते जाते जब वो दोस्त बन जाता है, जब वो यार बन जाता है और जब वो रिटायर होता है दोस्ती से, तब बहुत कुछ लेके जाता है। मतलब अभी जो मैं बात करने वाला हूं कुछ जर्नल एंट्रीज की, उसमें फर्क सिर्फ इतना ही होगा, सिर्फ इतना ही, एडमिशन के टाइम और RETIREMENT के टाइम, बस इतना ही, और कुछ खास अंतर नहीं है। फिर चाहे आप उसे एडमिशन चैप्टर की जर्नल एंट्रीज बोल लो, चाहे RETIREMENT चैप्टर की जर्नल एंट्रीज बोल लो, मेरे लिए दोनों चीजें कूल रहेंगी। तो यार जब इतना ही इजी है तो देरी किस बात की है, चलो एक बार करके देख लेते हैं वो कौन-कौन सी चीजें हैं, नोट डाउन करते हैं और चालू हो जाते हैं। चलिए भाई चलिए। तो आपको RETIREMENT चैप्टर खोलते ही अगर आप स्पेसिफिक बुक्स यूज कर रहे होंगे तो एकदम से बाढ़ सी आएगी, देखेंगे अगर आप तो, और वो ये होगा कि जनरल रिजर्व हो गया, वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व हो गया, या फिर पीएनएल जो लायबिलिटी साइड दिया रहता है, मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन जैसी चीज हो गई, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व हो गया, हाँ भाई, गुडविल हो गया जो एसेट साइड दिया रहता है, पीएनएल हो गया जो एसेट साइड दिया रहता है, पीएनएल एप्रोप्रिएशन के बारे में बात करेंगे भाई, और ये जो गुडविल है वो वैल्यूएशन होगा एडमिशन और RETIREMENT के टाइम पे। इतनी सारी चीजों का आपके ऊपर माथा फोड़ा जाएगा कि आपको लगेगा भगवान RETIREMENT कितना बड़ा चैप्टर है, इतना कुछ पढ़ना पड़ता है क्या RETIREMENT में।
लेकिन पता है कर क्या रहे हैं वो? वो कोशिश कर रहे हैं कि दिखाएं ऐसा कि 12th में बच्चों को बहुत पढ़ना पड़ता है, लेकिन मैं बता रहा हूं कि कुछ नहीं पढ़ना पड़ता। ये दिखाने के तरीके हैं, चैप्टर को बड़ा बनाना चाह रहे हैं, है वही चीज है। नहीं, नहीं विश्वास होना ना, जल्दी से ये उतार लो जो चीजें मैंने लिखवाई हैं, और मैं वैसी की वैसी ही चीजें आपको अब भी के अब भी करके बताऊंगा। अगर आपको नहीं आई और अगर आपको इजी नहीं लगी तो बताना मुझे, तब बात करेंगे। आप नोट करो, मैं आता हूं जरा अभी, क्योंकि अपन को हिसाब किताब अगर चुकता करनी है तो ढंग से करें ना भाई। चलो चालू करते हैं। पता है मैंने इसको RETIREMENT नाम से क्यों दिया, मतलब आपको नीचे दिखा लिखा दिख रहा है कि भाई RETIREMENT का पार्ट है, क्योंकि मैं आपको यह बताना चाह रहा था कि मैंने अभी तक इतना टाइम क्यों लगाया। सीधी बात है भाई, इंसान जब यहां से चालू करता है ना तो यहां से यहां पहुंचने में मतलब भाई जान निकल जाती है। छोटा चालू करता है इंसान बेचारा, शुरुआत की जो प्रोग्रेस होती है ना वो बड़ी धीरे लगती है, दुनिया को लगता है वो साला कहीं पहुंच ही नहीं पाएगा। फिर यहां से छलांग लगा के जब इंसान यहां पहुंचता है तो लगता है यार एकदम से कैसे कर लिया इसने। उन्हें ये नहीं समझ में आता कि शुरुआत की स्ट्रगल कितनी बड़ी थी। जिन्होंने भी baba जी के साथ स्ट्रगल करी होगी उनको एक चीज पता होगा कि baba जी ने कंसेप्ट क्लियर कर दिए हैं, और अब उन्हीं कंसेप्ट्स के साथ देखो ये कितना आसान हो जाएगा। चाहे एडमिशन चैप्टर उठा लो चाहे RETIREMENT चैप्टर, क्योंकि पहले मैं RETIREMENT बता रहा हूं इसलिए RETIREMENT से बात करना चालू करते हैं। मान लो एक पुराना पार्टनर रिटायर हो रहा है, उसने 3, 4, 6, 8, 10 साल जितने भी साल काम किया उसका पूरा हक बनता था पुराने जितने भी प्रॉफिट थे। अब वो जब रिटायर होके जा रहा है तो एक बात बताओ, जो पुराने प्रॉफिट से रिजर्व्स बनाए होंगे क्या उस पर उसका हक नहीं बनेगा? बिल्कुल बनेगा। और वो क्यों बनेगा? क्योंकि उसने भी उतनी मेहनत की, रिजर्व में उसके भी प्रॉफिट का पैसा लगा हुआ है। तो जब RETIREMENT के टाइम पे सारे रिजर्व्स वगैरह बांटेंगे तो वो जो रिजर्व बटेगा उसको डेबिट क्यों लेके गए? क्योंकि रिजर्व एक लायबिलिटी होता है। जब उसे बांटने की बारी आएगी तो रिजर्व को लेके जाएंगे डेबिट और पार्टनर्स के कैपिटल में क्रेडिट कर देंगे। दे दिया रिटायरिंग पार्टनर को भी, मान लेते हैं हमारा रिटायरिंग पार्टनर जो है वो सी है, उसको भी दे दिया हमने प्रॉफिट, मतलब जनरल रिजर्व दे दिया उसको बेसिकली, क्योंकि उसका भी हक बनता था। ये किसमें बांटेंगे सारी की सारी चीजें? ओल्ड रेशियो में। क्यों? क्योंकि सारे पार्टनर्स उसी तरीके से अपना हक रखते हैं। तो सारे पार्टनर्स ने ओल्ड रेशियो में बांट लिया अपने प्रॉफिट के रेशियो में जो जनरल रिजर्व था। सिचुएशन क्या है? क्योंकि पार्टनर रिटायर हो रहा है। अगर एडमिशन होता तो क्या कुछ अलग होता? नहीं, तब भी ओल्ड पार्टनर्स बांट रहे होते। मान लो ओल्ड पार्टनर्स होते ए और बी, तो क्या कर रहे होते? ए और बी भी अपने बीच बांट रहे होते। मतलब आपको पता है एडमिशन में भी सेम यही एंट्री होनी थी। अगर एडमिशन का टाइम होता कोई चेंज नहीं होता। मैं तो ये तक बोल रहा हूं कि इवन नरेशन सेम रहेगा। पहले तो आप RETIREMENT के लिए लिख लो, मैं एक बार फिर बोल देता हूं क्योंकि जब मैं एडमिशन बताऊंगा तो आपको ये नहीं लगना चाहिए कि यार baba जी हुआ क्या। तो मैं आपको क्या बोल रहा हूं, रिटायर हो रहे तीन पार्टनर हैं एबीसी।
जो सी भाई साहब हैं वो रिटायर होने वाले हैं, लेकिन RETIREMENT से पहले सारी चीजें पार्टनर जैसे एडमिशन के टाइम पे एडजस्टमेंट होता है वैसे RETIREMENT के टाइम पे भी होगा, बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही होना है। तो यार क्योंकि सी का भी हक रहा है पुराने रिजर्व्स पे, इसलिए जब जनरल रिजर्व को आप डिसॉल्व करोगे तो तीनों पार्टनर्स के बीच ओल्ड रेशियो में बांट दोगे, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अब एडमिशन की बात करते हैं। मैंने बोला एडमिशन के टाइम पे इवन नरेशन तक सेम रहेगा। मान लो सी नया पार्टनर है, मैंने बोला जब नया बंदा आता है तो उसे कुछ नहीं मिलता, बोला था कि जब नया बंदा आता है तो उसे कुछ नहीं मिलता, लेकिन वो जब दोस्त बन जाता है और जब लेकर जाता है तो बहुत कुछ लेकर चला जाता है। यानी सी भाई साहब जनरल रिजर्व लेकर तो जा रहे हैं, लेकिन जब सी भाई साहब एडमिट हुए होंगे तो उनका जनरल रिजर्व पे कोई हक ही नहीं था, तो हटा देते हैं इसको। यानी सी भाई साहब के एडमिशन के टाइम पे, एडमिशन के टाइम पे ए और बी ने जनरल रिजर्व बांट के खाया होगा, क्योंकि सी तो नया पार्टनर एंटर हो रहा है, उसका पुराने जनरल रिजर्व पे क्या हक। नरेशन तब भी सेम रहेगा। जो पुराने पार्टनर्स थे उन्होंने जनरल रिजर्व अपने ओल्ड रेशियो में बांटकर खा लिया होगा, क्योंकि नया पार्टनर एडमिट हो रहा है, उस टाइम पे सारे रिजर्व्स बांट के खा लिए जाते हैं। बताइए कोई अंतर है? बिना बात के टॉपिक बढ़ा के रखे हैं, बताइए। एडमिशन में अलग, RETIREMENT में अलग, होना वही है। देखिए जरा कुछ अंतर है क्या? चलिए करिए, आप लिखिए इसे, हम आगे बात करते हैं इसके बाद। लिखिए जरा। चलो भाई दूसरा केस देख लेते हैं। यहां पे मान के चल रहे हैं कि जो पार्टनर्स हैं वो अपने बीच इक्वल रेशियो शेयर कर रहे हैं। मैं बात करूंगा दोनों RETIREMENT की भी और एडमिशन की भी, क्योंकि क्यों एक एक चैप्टर इंडिविजुअल करें जब दोनों ही सेम है, तो एक चीज के लिए दो बार क्यों पढ़े जब एक बार में पूरा खत्म हो जाएगा भाई। तो बिल्कुल क्लियर करते हैं। इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व की बात मैं कर रहा हूं। जो इन्वेस्टमेंट थे वो अपीयर हो रहे थे हमारी बुक्स में 20,000 के, लेकिन अब उनकी मार्केट वैल्यू गिर के हो गई 19,000। ठीक है भाई, इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व जो हमारे पास अवेलेबल था वो था 4,000 का, यानी अगर इन्वेस्टमेंट 1,000 से गिरा है तो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व 1,000 से तो यूज हो जाएगा। हमने यूज कर लिया इन्वेस्टमेंट में 1,000 रुपए से, दिख रहा है आपको यहां पे। RETIREMENT का क्वेश्चन पहले करेंगे क्योंकि RETIREMENT का चैप्टर है, नाम दिया है RETIREMENT, तो पहले RETIREMENT करना पड़ेगा भाई। और अगर RETIREMENT पहले करेंगे तो मैं थोड़ा ज्यादा कूल बन सकता हूं, नहीं हूं but I will try. So होगा क्या, हमने 4000 का लिखा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व और सबसे पहले इन्वेस्टमेंट को एडजस्ट कर दिया 1000 रुपए से, बचा इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व का बैलेंस 3000। 1000 क्यों एडजस्ट किया? क्योंकि मार्केट वैल्यू गिर रही थी और उसके हिसाब से 1000 का लॉस हो रहा है, 20000 की चीज अब 19000 की हो चुकी है, तो 1000 का लॉस जो है वो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व से राइट ऑफ कर दिया टू इन्वेस्टमेंट करके, क्योंकि एसेट कम हो रहा है, एसेट कम होता है तो क्रेडिट साइड आता है, एसेट बढ़ता है तो डेबिट साइड होता है भाई, है ना। तो क्रेडिट साइड हमने इन्वेस्टमेंट को कम कर दिया, डेबिट साइड पे उसे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व से एडजस्ट भी कर दिया, लेकिन बाकी फिर भी 3000 का इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व बचा, बचा के नहीं बचा भाई? तो वो एग्जिस्टिंग पार्टनर्स, मतलब अभी तो सीबी पार्टनर है ना भाई, RETIREMENT का क्वेश्चन है यार, एबीसी तीन पार्टनर है, तो भाई 3000 जो बचा तीनों पार्टनर अपने बीच इक्वली बांट लेंगे। बांट लिया, यहां पे आपको ध्यान से दिख रहा हो तो बड़े आसानी से देख सकते हैं।
लेकिन अगर एडमिशन होता तो कितने पार्टनर होते भाई? दो पार्टनर होते कि नहीं होते? सही बताओ। सी भाई साहब का कोई रोल ही नहीं होता। आए हाय, ये हुई ना बात, पकड़ लिया आपने। बताइए क्या होगा? चमत्कार हो गया भाई। अब क्योंकि सी पार्टनर ही नहीं है तो सी तो नया एडमिट हो रहा है ना एडमिशन के टाइम पे, तो सी को कुछ भी नहीं देंगे क्योंकि नए दोस्त को कुछ नहीं मिलता, जाते वाला सब कुछ ले जाता है। तो जब सी जा रहा था तब तो लेकर गया, लेकिन अभी आ रहा है, मान लो C admitted as a new partner है, तो वो जो इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व उस टाइम पे एडजस्ट होगा वो पुराने पार्टनर्स के बीच ही होगा। 4000 में से 1000 तो इन्वेस्टमेंट में यूज हो गया, 3000 बचा, ए और बी भी इक्वल पार्टनर्स हैं तो 3000 अपने बीच डेढ़ डेढ़ हजार करके बांट लिया। बताओ कुछ नया था क्या? RETIREMENT और एडमिशन में कुछ बहुत ही नया किया क्या? अरे मैंने नरेशन तक चेंज नहीं किया भाई, मैंने सोचा नरेशन भी क्या चेंज करना। हाँ भाई, I F R distributed among old partners in their old ratio and investments adjusted आगे लग जाएगा, वो तुम भी लगा सकते हो। लेकिन मेरा एसेंस यहाँ पे बताने का ये था, पढ़ाई करना जानते हो, स्मार्ट स्टडी करना जानते हो, तो हार्डवर्क तो वैसे भी दुनिया कर रही है, कौन से सब महात्मा गांधी बन गए। तीसरा आ जाते हैं वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व पे। अगर workman compensation reserve for example 70,000 का दिया हुआ है और बोला है कि उस पर क्लेम आ गया है 25,000 रुपए का, ठीक है भाई, एडजस्ट करने की बारी आती है, कोई नई बात नहीं है। 70,000 का डब्ल्यूसीआर लिखा, क्लेम था 25,000 का, टू वर्कमैन कॉम्पनसेशन क्लेम दिखा दिया 25,000 का। 70 में से 25 माइनस करते हो तो बचता है 45,000, क्योंकि तीनों पार्टनर्स इक्वल हैं। RETIREMENT के टाइम की बात कर रहा हूं मैं, तीनों पार्टनर्स में इक्वल बढ़ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आए हाय, यह हुई ना बात। लेकिन एडमिशन की बात करें, जैसे कि मैं बोल रहा था भाई, एडमिशन की अगर बात करें तो एडमिशन में तो भाई सी भाई साहब नए आ रहे होंगे। अगर एडमिशन का टाइम होता तो सी भाई साहब नए होते, तो क्या सी भाई साहब के साथ करते शेयर? नहीं। जब नया दोस्त आता है तो कुछ नहीं लाता, ना कुछ देते हैं हम उसे, लेकिन जब वो जाता है तो सब कुछ लेकर चला जाता है। जाते हुए बेचारा लेकर जा रहा है, लेकिन नए नए टाइम में उसे कुछ नहीं दोगे भाई, कुछ बताना भी गलत हो जाता है, कुछ देना भी गलत हो जाता है। यानी उस टाइम पे एडमिशन के टाइम पे रहे होंगे सिर्फ दो पार्टनर्स, ए और बी। तो 70,000 में से 70,000 में से जब वर्कमैन कॉम्पनसेशन क्लेम गया 25, तो बचा 45, और वो 45,000 जो है ए और बी ओल्ड पार्टनर्स अपने बीच बांट कर खा लेंगे। जब RETIREMENT की बात थी तो A B C old partners थे, क्योंकि तीनों ही पार्टनर थे, सी रिटायर हो रहा था। जब एडमिशन की बात आई तो तब ए और बी ओल्ड पार्टनर्स है और सी नया पार्टनर आ रहा है। यानी सीधी बात है, बटेगा हमेशा ओल्ड पार्टनर्स में। RETIREMENT के टाइम पे तीनों पार्टनर ओल्ड पार्टनर होते हैं, अगर चार होंगे तो चार ओल्ड होते हैं। और एडमिशन के टाइम पे नया पार्टनर वो होता है जो आ रहा है, मतलब जो पहले से है वो ओल्ड पार्टनर्स होते हैं। बटता हमेशा ओल्ड पार्टनर्स के बीच में है, क्लेम है तो क्लेम भी दिखा देते हैं, बाकी बचा हुआ क्योंकि रेशियो मैंने इक्वल एज्यूम किया है इसलिए इक्वल बांट के दिखा दिया। अगेन बताओ, RETIREMENT में अलग से देने की जरूरत थी? नहीं। एडमिशन में अलग से पढ़ने की जरूरत है? नहीं। सेम चीज है, बस पता होना चाहिए कौन सी चीज को कब पढ़ना है। खत्म। नेक्स्ट पे आते हैं। अब भाई नेक्स्ट देख लेते हैं जो क्या है गुडविल का एडजस्टमेंट।
अब मुझे फर्क नहीं पड़ता क्वेश्चन RETIREMENT का है या क्वेश्चन एडमिशन का है। क्वेश्चन में बैलेंस शीट जब मैंने देखी, क्योंकि क्वेश्चन ऑलमोस्ट सेम जैसे दिखते हैं, तो जब मैं RETIREMENT का क्वेश्चन देख रहा था तो उसमें भी बैलेंस शीट गिवन थी जैसे एडमिशन के टाइम पे दी रहती है। तो RETIREMENT के क्वेश्चन में जब मैंने बैलेंस शीट बनी देखी तो मुझे उसमें एसेट साइड पे गुडविल दिखी थर्टी थाउजेंड रुपीज की। मुझे पता चल गया ये लॉस है। अब जब मुझे पता चल गया लॉस है तो जर्नल एंट्री में लॉस को करते हैं हम राइट ऑफ, क्योंकि लॉस है इसलिए पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट डेबिट होंगे। जनरली पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट का फेवरेबल बैलेंस होता है क्रेडिट। अगर कोई लॉस हो रहा है तो पार्टनर्स के कैपिटल को करना पड़ता है डेबिट। यहां पे मैंने यही किया क्योंकि एबीसी RETIREMENT के टाइम पे भले ही सी रिटायर हो रहा हो उससे फर्क नहीं पड़ता, सी पार्टनर तो है, अगर पार्टनर है तो ओल्ड पार्टनर है, यानी सी भी एज अ पार्टनर ही लिया गया। तो हमने क्या किया, गुडविल को क्रेडिट लिखा क्योंकि राइट ऑफ कर रहे हैं, और उसको पार्टनर्स के कैपिटल से डेबिट करके ये बता दिया कि पार्टनर्स के कैपिटल अकाउंट से गुडविल को राइट ऑफ किया जा रहा है। हमने कर दिया बिकॉज रेशियो इक्वल था, ओल्ड रेशियो में राइट ऑफ किया जाता है। मैंने आपको पार्टनर्स कैपिटल जब सिखाया एडमिशन में तो क्लियरली बताया था सारी चीजें ओल्ड रेशियो में जाती हैं। तो यहाँ पे टेन टेन थाउजेंड करके क्योंकि इक्वल रेशियो है राइट ऑफ कर दिया पार्टनर्स के बीच में, लिख दिया भाई goodwill written off among old partners in their old ratio, कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। अब एडमिशन होता तो क्या नया चमत्कार होता, तब उनके लिए सी जो होता, क्योंकि अपन मानते हैं कि भाई सी एडमिट हो रहा है एज अ न्यू पार्टनर, तो सी स्ट्रेंजर होता और सी को राइट ऑफ नहीं करवाना पड़ता, मतलब सी भाई साहब यहां से गायब रहते, लेकिन राइट ऑफ की एंट्री तो तब भी होती। बस हाँ बात ये हो जाती तीन पार्टनर की जगह दो पार्टनर होते। चलो देख लेते चमत्कार क्या हुआ। क्या करा मैंने बताओ, मैंने सी को गायब कर दिया और अभी भी ओल्ड पार्टनर्स के बीच ही किया, क्योंकि सी तो नया पार्टनर एडमिशन के टाइम पे एडमिट होगा ना। तो अगर मैं एडमिशन के कॉन्टेक्स्ट में देखूं तो ए और बी दोनों ओल्ड पार्टनर्स हैं और सी नया पार्टनर आएगा, और मैंने बोला ये सारी चीजें ओल्ड पार्टनर्स के ओल्ड रेशियो में राइट ऑफ होती हैं या एडजस्ट होती हैं या डिस्ट्रीब्यूट होती हैं। तो मैंने यार ए और बी के बीच में उनके इक्वल रेशियो में, क्योंकि रेशियो इक्वल लिया है, पंद्रह पंद्रह हजार करके गुडविल को राइट ऑफ कर दिया। फिर से अगेन कोई नई बात नहीं है, बहुत ही बेसिक सी चीज थी, बता दी अपन ने। चलो भाई ऐसे ही अगर एसेट साइड पे, अगर एसेट साइड पे पीएनएल दिया होता, मान लो ये गुडविल नहीं होता भाई, गुडविल की जगह यहां पे उनने दिया होता भाई पीएनएल अकाउंट है यार, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, आपने एसेट साइड पे घूर के देखा एडवर्टीजमेंट सस्पेंस दिया है, चलो एडवर्टीजमेंट सस्पेंस नहीं दिया, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया है, दोनों में से कुछ भी दिया है, तो क्या होता है एडमिशन के टाइम पे सोच के देखो, दो पार्टनर होते, गुडविल की जगह हम क्या कर देते यहां पे लिख देते वही पीएनएल तीस हजार का था, ओल्ड पार्टनर्स के बीच राइट ऑफ हो गया। RETIREMENT होता तो हम क्या कर देते, सी भाई साहब भी यहां पे आ जाते, सीज कैपिटल अकाउंट हो जाता डेबिट करके, यहां पर यह हटाकर टेन टेन और ये भी टेन हो जाता, क्योंकि मैंने बोला तीनों इक्वल पार्टनर हैं और इक्वल पार्टनर मतलब तीस हजार को टेन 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 करके आप क्या कर दोगे राइट ऑफ। पीएनएल की जगह अगर एडवर्टीजमेंट सस्पेंस भी होता, अगर कहां पे देखते आप एडवर्टीजमेंट सस्पेंस एसेट साइड पे अगेन यहां पर आपको एडवर्टीजमेंट सस्पेंस मिल जाता तो भी वो ऐसे ही राइट ऑफ होता तीनों पार्टनर्स के बीच में RETIREMENT के टाइम पे। और अगर RETIREMENT की जगह एडमिशन का क्वेश्चन होता तो भाई सी भाई साहब गायब रहते और ये दो ही भाई साहब होते, पंद्रह पंद्रह हजार करके इनमें राइट ऑफ हो जाता। कहने का मतलब मेरा क्या है, एडमिशन और RETIREMENT में इन एंट्रीज में कोई डिफरेंस नहीं है, बस अगर आपकी बुक्स में उसको RETIREMENT में दिया गया है तो वो RETIREMENT चैप्टर की लेंथ बढ़ाने के लिए दिया हुआ है, ताकि आपको ये लगे कि भाई RETIREMENT में देखो कितनी जर्नल एंट्रीज हैं, बल्कि कुछ नहीं है, कुछ है ही नहीं।
It's all about logic, it's all about smart work. जो जानते हैं वो ये भी जानते हैं कि एडमिशन और RETIREMENT में ये चीजें सेम है। वो एडमिशन में उतना ब्रैग नहीं किया जितना उनने RETIREMENT में ब्रैग कर दिया, और हमें लगा भाई RETIREMENT कितना बड़ा चैप्टर है, RETIREMENT एक दिन का चैप्टर है। वो तो यहाँ पे मुझे लिंक बिठाना था एडमिशन और RETIREMENT, वरना मैं एक दिन में खत्म करने वाला था, जैसे डेथ कर दूँगा। एक दिन का चैप्टर, एक दिन का डिसोल्यूशन, एक दिन का चैप्टर, ऐसे चैप्टर्स हैं। पेस तो अब बढ़ेगा, लॉजिक तो अब बने हैं, मजा तो अब आएगा। देख लिया ना भाई कितना आसान है, खत्म, जर्नल एंट्रीज खत्म, ऐसी की जाती हैं। प्रॉफिट एंड लॉस क्रेडिट दिया होता तो आपको मालूम है, जैसे डब्ल्यूसीआर, जैसे इन्वेस्टमेंट फ्लक्चुएशन रिजर्व बांटा था वैसे बांट देते। सीधी बात है, एडमिशन के टाइम पे सी नया पार्टनर होता है इसलिए सी को नहीं मिलता, RETIREMENT के टाइम पे सी ओल्ड पार्टनर होता है इसलिए मिलता है। अगर एक आखिरी ज्ञान लेना चाहते हो तो मैं फिर से बोल देता हूं, ये सारे रिजर्व्स, चाहे वर्कमैन कॉम्पनसेशन हो चाहे आईएफआर हो, एडमिशन के मैंने आपको लेजर बनवाया तब भी सिखाया था, सारी चीजें ओल्ड पार्टनर्स के ओल्ड रेशियो में जाती हैं। एडमिशन के टाइम पे ए और बी दो ही पार्टनर्स होते हैं जिनको ओल्ड कहा जाता है, लेकिन RETIREMENT के टाइम पे तीनों partner A B C old होते हैं, उनके ओल्ड रेशियो में जाता है। बाकी चीजें सेम है जैसा मैं आपको बता चुका। हाँ, मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन बड़ा हवा है, एक बार देखें तो है क्या, हम भी तो देखें, हम भी तो देखें कि हमारे सामने कितना बड़ा है भाई मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन। इसको लिखो, चालू करते हैं उसे फिर जल्दी। देखो भाई यार, मैं तो ठहरा ठेठ बुद्धि, मुझे ना पता है कि एडमिशन में डिफरेंट मेमोरेंडम हुए हैं और RETIREMENT में डिफरेंट मेमोरेंडम हुए हैं। रिवैल्यूएशन की बात की जाए जब, मेरे को तो एक ही चीज समझ में आती है, अगर नाम आ रहा है मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन तो जब नाम एक है तो काम भी एक ही होना चाहिए भाई। जैसे एडमिशन अलग है RETIREMENT अलग है तो लगता है भाई हाँ यार चैप्टर अलग होगा क्योंकि नाम में कोई डिफरेंस है। लेकिन अगर मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन टर्म यूज हो रहा है तो मुझे तो लगे है भाई एक ही चीज है। देख लेते हैं भाई बुक सही है या हम सही है। चलिए चालू करते हैं हमारी बूटी हैशटैग टू से, अभी पता लग जाएगा, गलत होगा तो चोट हो जाएगी। ठीक है भाई, क्योंकि बुक बोल रही थी, यानी जो आपका क्वेश्चन आपके सामने अभी आने वाला है। अच्छा पहले आई जाए फिर ही नाटक करेंगे अपन जो ओवर एक्टिंग वाले होते हैं। ये रहा आपके सामने। हाँ भाई, तो क्योंकि क्वेश्चन बोल रहा है कि मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन, मैंने भी सोचा कि यार हेडिंग तो मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन देनी पड़ेगी, तो मैंने हेडिंग दे दी भाई मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन अकाउंट, जैसा कि आप दे, देख पा रहे हो। बट मेरे अंदर से एक आत्मा बोल रही थी, जब तेरे को रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना आता है तो घबराता क्यों है भाई, बना रीवैल्यूएशन अकाउंट बना, मेमोरेंडम जो होगा बाद में देख लेंगे। ठीक है भाई, रीवैल्यूएशन अकाउंट आता है, दिल ने आवाज दी तो दिल की तो मानेंगे भाई, बाबा जी का दिल है, भले ही आप लोगों के लिए बहुत प्यार है लेकिन कॉन्फिडेंस भी उतना ही होता है। तो अपन ने बनाना चालू किया रीवैल्यूएशन। आप क्वेश्चन में देखेंगे तो बैड डेट के बारे में कुछ दिया हुआ है। सबसे पहला एडजस्टमेंट कि भाई जो डेटर थे बाईस सौ रुपए के, उनने बोल दिया कि हमें तो पैसा देनी नहीं है।
अब अगर आप उसमें देखो ध्यान से तो प्रोविजन बना हुआ था सोलह सौ रुपए का, सोलह सौ तो प्रोविजन से माइनस हो जाएंगे, मतलब जो एक्चुअल रिवैल्यूएशन पे इंपैक्ट आएगा बाईस सौ का जो बैड डेट हुआ है उसमें से सोलह सौ अगर प्रोविजन में से हटा दो तो एक्चुअल में जो हमारे ऊपर लॉस आया वो छह सौ रुपए का आया। हमने दिखा दिया बैड डेट हो गए छह सौ रुपए के, सिर्फ छह सौ के क्यों? क्योंकि बाकी सोलह सौ का प्रोविजन अवेलेबल था। टोटल ट्वेंटी टू हंड्रेड का लॉस हुआ है, सोलह सौ क्योंकि प्रोविजन है उससे माइनस हो गया, बाकी बचा हुआ बाईस सौ में जो भी था जो कि छह सौ रुपए था वो हमने यहां पे लॉस दिखा दिया। अब उन्होंने क्वेश्चन को डिफिकल्ट बनाने की कोशिश की, मैंने कहा भाई क्यों कोशिश कर रहे हो जब तुमसे बनता नहीं है। तो उन्होंने बोला provision for doubtful debt will be maintained at the existing rate. Existing rate कुछ दिया नहीं था, हम कैसे पता करें एग्जिस्टिंग रेट क्या है भाई? तो हमने क्या किया, अभी पता चला कि सोलह सौ का हमने प्रोविजन फॉर डेट बना रखा था, थर्टी टू थाउजेंड के टोटल डेटर थे, अगर परसेंटेज निकालना है तो इंटू हंड्रेड तो करना ही पड़ेगा। मैंने भाई गणित लगाना चालू किया, मैंने कहा ठीक है भाई, यहां से तीन जीरो गया, यहां से दो और एक जीरो गया, टेन तो यहां पे अपना बचा ही हुआ है। अब यहां पे अगर अपन करते हैं तो सिक्सटीन वन जा सिक्सटीन होता है, और अगर टू से मल्टीप्लाई करते हैं तो थर्टी टू तो आ ही जाता है, और टू वन जा टू मालूम है भाई हमें, और टू फाइव जा टेन, मतलब जो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है उसका अभी का रेट चल रहा है फाइव परसेंट का। ठीक है भाई, अभी भी एग्जिस्टिंग रेट पे ही बनाया जाएगा। अगर अभी डाउटफुल डेट, अगर हम जो हमारे अभी बैड डेट हुए थे, डाउटफुल तो नहीं बैड डेट ही हुए थे सीधे भाई, थर्टी टू थाउजेंड के टोटल डेटर्स थे, ठीक है, उसमें से ट्वेंटी टू हंड्रेड तो बेचारे गए, स्वर्ग सिधार गए, वो पैसा नहीं देंगे अब हमें। तो हमारे पास ट्वेंटी नाइन एट हंड्रेड के अब टोटल डेटर्स बने हुए हैं, बचे हुए हैं बोल लेते हैं भाई। तो यार ट्वेंटी नाइन एट हंड्रेड के जो टोटल डेटर बचे हुए हैं उसका फाइव परसेंट बनाएंगे अब हम। जब उसका फाइव परसेंट बनाएंगे, क्योंकि एग्जिस्टिंग रेट पे मेंटेन करना है, तो प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट निकल के आएगा वन फोर नाइन जीरो का। इस तरीके से उन्होंने नया प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट निकाला। मैंने कहा ये तुम लोग मत करवाया करो, ये अपन से कैलकुलेशन वगैरह हो जाता है बड़ी आसानी से, ये यहां पे आ गया, कोई बड़ी दिक्कत नहीं थी। अभी तो मेरे दिमाग में था ये इतना भयानक नाम क्यों यूज किया है, why this evil name I was not getting. So मैंने सोचा चलो अभी आगे करता हूं, अभी तो मुझे रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाना आता है, इन सब का मुझे नहीं पता भाई, रीवैल्यूएशन मेरे लिए रीवैल्यूएशन है। आगे करा अपन ने, उनने बोला भाई स्टॉक इज रीवैल्यूड एज और वैल्यूड एज ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। अब अगर आप बैलेंस शीट में देख पा रहे हो क्वेश्चन में, उसमें लिखा हुआ था कि भाई ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड था और अब सिर्फ ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फोर हंड्रेड हो गया। ट्वेंटी फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड मतलब कितने से कम हो गया भाई, इक्कीस सौ रुपए से कम हो गया। कम हुआ तो नुकसान है, नुकसान जो होता है नुकसान वो आता है डेबिट साइड। हमने नुकसान मतलब नुकसान ही होगा, ऐसा मत बोलना सर ने कौन सा नुकसान बता दिया, हम थोड़ा सा फनी बनाने के लिए नुकसान बोलते हैं। I know that was a PJ bad joke, but ठीक है, यू कैन टेक इट। मैं पढ़ा रहा हूँ तो थोड़ा सा कर लिया करोगा यार, मैं, मैं बोर होता रहता हूँ तो। तो, अ, स्टॉक जो है उन्होंने यहाँ पे ट्वेंटी वन हंड्रेड का दिखा दिया। ठीक है भाई, ट्वेंटी वन हंड्रेड क्यों दिखाया, क्योंकि उतने से कम हो रहा है, और अगर वैल्यू कम होती है, मैंने आपको बताया है कि रिवैल्यूएशन में डेबिट साइड सारे लॉसेज आते हैं, हमने लिख दिया। फिर उन्होंने बोला यार लैंड एंड बिल्डिंग जो है अब वो एट्टी टू थाउजेंड की हो गई। बैलेंस शीट में जब मैं देख रहा था तो यार सिक्सटी की थी, 82 हो गई, 22,000 से बढ़ गई, मैंने लिख दिया भाई यहाँ पे। फिर उनने बोला प्लांट एंड मशीनरी 68 रह गई, बैलेंस शीट में देखा था तो 70 थी, 2000 से कम हुई प्लांट एंड मशीनरी, भाई यहाँ पे अपन ने लिख दिया प्लांट एंड मशीनरी। और आखिर में जो क्रेडिटर्स की लायबिलिटी थी वो 1400 से रिड्यूस करनी थी क्योंकि उन्हें पे नहीं करना था। हमारी चांदी चांदी हो गई कि भाई पैसे ही पे नहीं करना, फायदा दिखा दिया 1400 का हमने। इन दोनों को प्लस किया हमने तो आ गया 23400, ये सारे माइनस किए हमने तो हमारे पास प्रॉफिट आया 17,210 का, और या बोलो गेन आया 17,210 का। हमने पार्टनर्स के ओल्ड रेशियो में बांट दिया क्योंकि RETIREMENT से पहले तीन पार्टनर थे, जब हमने तीनों पार्टनर के बीच बांटा तो इस फिगर में बांटा क्योंकि तीनों के बीच का रेशियो था five ratio three is to two, यानी फाइव थ्री टू। तो यार 17,210 का कैसे, credit minus all the debit minus करके 17,210 का जो प्रॉफिट आया वो फाइव रेशियो थ्री रेशियो टू में बांट दिया, तीनों में बंट गया भाई। मेरे ख्याल से रेशियो में बांटना तो आपको आता होगा, ये तो बहुत ही इजी स्टेप है, एट्थ क्लास में रेशियो सीखा था तो वो तो कोई बड़ी चीज नहीं है। मैंने रिवैल्यूएशन अकाउंट बना लिया, मैंने कहा यार मुझे अभी तक तो मेमोरेंडम वाली फीलिंग नहीं आई। फिर मुझे किसी ने एक कहावत सिखाई, भाई लाइफ में उल्टा सीधा होता है। हमने कहा नहीं भाई, हम जिस लैंग्वेज में बोलते हैं उल्टा सीधा नहीं होता, लाइफ में औंधा पौंधा होता है। उसने बोला हाँ भाई बात तो सही है, मतलब उल्टा सीधा बोलो औंधा पौंधा बोलो एक ही चीज होती है। तो रीवैल्यूएशन को हमने बोला, हमने सीखा, क्योंकि हमसे नहीं होता। हमने क्या कहा, हम हैं ठेठ दिमाग, हमें आराम से समझा दो तो समझ में आ जाएगा, तुम टेक्निकलिटी में चले जाने लगोगे तो हम तुम्हारे लिए तालियाँ जरूर बजा देंगे, लेकिन हमें कछु समझ में नहीं आएगा, यानी हमें बताओ हमारी लैंग्वेज में। तो उनने बोला मेमोरेंडम ऑफ रीवैल्यूएशन है औंधा पौंधा, मतलब उल्टा सीधा। हमने कहा बहुत ही शानदार, ऐसे याद होता है ना भाई। तो हमने कहा इसका क्या करें, उनने बोला ये तुमने औंधा किया है पौंधा और कर दो तुम्हारा आंसर आ जाएगा। मैं कहा मतलब उल्टा किया है सीधा कर दूँ, बोलते हैं हाँ सीधा किया है उल्टा कर दो। मैंने कहा हाँ यार बात तो सही कह रहे हो, ये तो सीधा हुआ ना तो उल्टा कर दो। मैं कहा पौंधा औंधा कर दे, ठीक है बहुत पीछे हो गया, अपन आगे देखते हैं। तो भाई ये घटना है पहले की जो थी वो थी RETIREMENT से पहले की। अब जो घटना हो रही है मतलब सीधा का उल्टा जो हो रहा है वो RETIREMENT के बाद का हो रहा है, जब पार्टनर्स ने अपने बीच रेशियो कर लिया था थ्री टू टू का और बचे हुए पार्टनर थे अतुल भाई साहब और संजीव भाई साहब। क्या करा उन्होंने, कुछ नहीं, टीपना आता है, आता है कि नहीं आता है। ये जो था ना पूरा ऐसे उठाओ और इधर छाप दो, छाप दिया पूरा। हाँ इस तरफ प्रॉफिट कहला रहा था तो इस तरफ जो फाइनल आंसर आएगा वो लॉस ट्रांसफर टू होगा। अमाउंट सेम वही आना है क्योंकि छापा तो पूरा वही है ना, सत्रह दो सौ दस दिख रहा है ना भाई। यहाँ पे जो लॉस आएगा वो सत्रह दो सौ दस आएगा क्योंकि वो उस तरफ का फिगर आ रहा है इसलिए उसको लॉस बोला गया। और यहाँ का उठाकर यहाँ छाप दो, मतलब यहाँ पे नीचे देखो ये यहाँ पे छपा हुआ है, ये यहाँ पे दिखा दिया बाईस हजार और चौदह सौ रुपए और बाकी फिगर यहाँ दिखा दिए सत्रह दो सौ दस का लॉस आ गया क्योंकि अब RETIREMENT के बाद दो ही पार्टनर बचे हुए हैं, वो अपने बीच थ्री इज टू टू में बांटेंगे, हमने भी थ्री इज टू टू में बांट दिया, लिख दिया यहाँ पे, खत्म मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन। इसके अलावा कुछ है ही नहीं। जर्नल एंट्री बनाना आती है ना, कैसे बनाओगे? ये सारे कहां पे हैं?
एक दो तीन चार किस साइड है ये भाई, जल्दी बताइए आप। ये मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन के डेबिट साइड है, तो यानी ये जर्नल में उल्टी साइड चले जाएंगे, किस साइड भाई, क्रेडिट साइड। और डेबिट साइड क्या नाम आ जाएगा, memorandum revaluation account debit to bad debt, to stock, to plant and machinery, to provision for doubtful debt. ठीक है, मैं अभी आगे ज्यादा ऐसे कॉम्प्लिकेटेड नहीं बना रहा। इसमें क्या करेंगे भाई, लैंड एंड बिल्डिंग और सन्ड्री क्रेडिटर्स किस साइड है यहाँ पे, क्रेडिट साइड। तो जल्दी से बताओ बैलेंस शीट में, वाह बैलेंस शीट भगवान बैलेंस शीट कहां से आए? तो भाई जर्नल में कहां जाएंगे ये दोनों, डेबिट साइड जाएंगे। Land and building account debit, sundry creditors account debit to memorandum revaluation account. Finally answer क्या आया था हमारा, गेन, यानी ये वाली चीजें, ये तीनों के कैपिटल अकाउंट यहां पे किस साइड है, डेबिट, मतलब वहां पे जर्नल एंट्री में कहां पे जाएंगे, क्रेडिट साइड पे, ये तीनों आ जाएंगे क्रेडिट साइड पे। टू साइड मतलब डेबिट साइड, क्या टू क्यों बोल रहा हूं भाई, पता नहीं कभी कभार क्या हो जाता है। डेबिट साइड पे क्या आ जाएगा, मेमोरेंडम रिवैल्यूएशन अकाउंट, तो memorandum revaluation account debit to ये पार्टनर्स कैपिटल, सिंपल। इसके साथ भी बताई दे रहा क्यों परेशान हो रहे हो। Bad debt, stock, plant and machinery, provision for doubtful debt, ये चारों चीजें जो है ये इसमें किस साइड है, क्रेडिट। तो जर्नल में किस साइड चली गई भाई, जल्दी बताइए आप, डेबिट साइड चली गई कि नहीं चली गई? Bad debt account debit, stock account debit, plant and machinery account debit, provision for doubtful debt account debit, ये सारे के सारे डेबिट चले गए। और टू साइड पे क्या आ गया, मेमोरेंडम रीवैल्यूएशन अकाउंट, मतलब क्रेडिट साइड पे। फिर ये दोनों है भाई अपने डेबिट साइड पे, land and building and, uh, sundry creditors भाई, तो इनको उठा के हमने किस साइड डाल दिया, क्रेडिट साइड। डेबिट साइड पे क्या लिखा, memorandum revaluation account debit to land and building to sundry creditors. Finally loss आया, ये क्रेडिट साइड है, यानी हमारी जर्नल में दोनों के दोनों डेबिट आएंगे। Atul's capital account debit, Sanjeev's capital account debit, again to memorandum revaluation account. क्या टफ था? नहीं, एक ही चीज है, पता नहीं दो दो बार देके कंफ्यूज क्यों करते हैं, वो तो बेचारे अपना काम निपटा रहे हैं। लेकिन आपने कभी ऐसा सोचा कि ऐसे भी पढ़ सकते थे, एक ही साथ दो निशाने, एक तीर से दो निशाने? तभी तो कहा जाता है वर्क हार्ड का कोई मतलब नहीं है जब तक स्मार्टली नहीं किया जाए। It's all about how you do your job and that is how accounts is done. हो गया, जल्दी बना लो भाई, खत्म। तो भाइयों आज का वीडियो आप सबको ज्ञान देना था और दूरदर्शिता दिखाना था कि चीजें टफ नहीं है, देखने में लगती हैं, इट्स ऑल अबाउट कि आप पढ़ते कैसे हो। जैसे आज हमने पढ़ा, तो भाइयों ऐसे ही पढ़ते रहो। सिलेबस हमारे ऊपर है, पढ़ाई आपके ऊपर है, पढ़ाई पे ध्यान दो। और मैं उन सभी माताजी पिताजी से बहुत बहुत धन्यवाद कहना चाहूंगा जिन्होंने आप सब ने हम पे जो भरोसा दिखाया और जिसकी वजह से आपके बच्चे आज इतना कॉन्फिडेंस हम में दिखा रहे हैं। आप सभी को धन्यवाद। और हां, तुम लोगों के लिए तब तक के लिए बाबा जी की तरफ से धन्यवाद।